सब्सक्राइब कीजिए Crypto Money Mantra channel को और बेल आइकन को दबाइए हमारे लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले हम आपको बता दें कि हम कोई फाइनेंशियल एडवाइज़र नहीं हैं और कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले आप अपनी खुद की research ज़रूर कर लें। आपके प्रॉफिट या लॉस की हम कोई भी जिम्मेदारी नहीं लेते हैं।
नमस्कार दोस्तों, मैं जतिन आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं Crypto Money Mantra के एक नए वीडियो में। जैसे कि आप जानते हैं कि आज के समय के अंदर जो समय चल रहा है वो चल रहा है Decentralized एक्सचेंजेस का, जहां पर काफ़ी ज़्यादा अच्छे कॉइन्स जो है वो लिस्ट हो रहे हैं। और आज की डेट में Decentralized Exchange इतना अच्छा कर रहे हैं कि जितने भी सेंट्रलाइज एक्सचेंजेस है, जैसे अगर Binance हो गया, Huobi हो गया, राइट, तो ये सारे जो एक्सचेंजेस है वो पीछे रह चुके हैं बहुत ज़्यादा Decentralized एक्सचेंजेस के बारे में। तो आज हम बात करेंगे इंडिया के सबसे पहले Decentralized Exchange के बारे में, जिसका नाम है Bitcratic.com, जहां पर काफ़ी अच्छा जो है वो ट्रेडिंग इस समय पर चल रहा है इथेरियम के पेयर में, और जो भी सारे के सारे जो भी टोकन लिस्टेड है वो इथेरियम के पेयर में आप ट्रेड कर पाएंगे वहां पर। तो दोस्तों आज आपको लेके चलेंगे Bitcratic.com की वेबसाइट और एक्सचेंज के ऊपर, जहां पर आपको किस तरीके से ट्रेड करना है, किस तरीके से आपको कौन-कौन से टोकन्स आपको वहां पर ट्रेड करने के ऑप्शंस मिलते हैं, वो सब कुछ जानकारी देंगे इसी वीडियो के अंदर। बने रहिएगा आखिरी तक ताकि आपको सारी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मिल सके इस वीडियो के अंदर। तो चलिए दोस्तों अब इस वीडियो को शुरू करते हैं। और आगे बढ़ने से पहले सबसे पहले आपसे कहना चाहूँगा कि अगर आप इस वीडियो पे आए हैं तो यहाँ पर एक लाइक का बटन बिल्कुल दबा दीजिए, और अगर आप हमारे चैनल पे पहली बारी अगर आए हैं तो सब्सक्राइब का बटन बिल्कुल याद से दबा लीजिएगा और बेल आइकन को भी याद से दबा लीजिएगा ताकि आपको सारी इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन मिल सके हमारे वीडियो से रिलेटेड। तो चलिए दोस्तों अब इस वीडियो को शुरू करते हैं और चलते हैं हमारी कंप्यूटर स्क्रीन के ऊपर। तो दोस्तों अभी आप यहाँ पर देख सकते हैं ये है Bitcratic.com का ये वेबसाइट। सिंपली आपको करना ये है कि यहाँ पर जाना है और लिखना है Bitcratic.com और यहाँ पर प्रेस करना है एंटर। जैसे ही यहाँ पर आप प्रेस करेंगे एंटर, अगर आपके सिस्टम पे मेटामास्क ऑलरेडी कनेक्टेड है तो ये ऑलरेडी आपके यहाँ पर Bitcratic.com पे ऑलरेडी कनेक्ट हो जाएगा, नहीं तो आप यहाँ पर कनेक्ट करने का ऑप्शन आएगा तो आप यहाँ पे कनेक्ट कर लीजिएगा अपना मेटामास्क वॉलेट को। तो आपके सिस्टम पे मेटामास्क होना ज़रूरी है। और अगर आपके पास मेटामास्क वॉलेट नहीं है और इथेरियम का अगर आपके पास वॉलेट है सिर्फ, जिसमें आपके पास प्राइवेट की और साथ में पब्लिक की है, तो आप प्राइवेट की के थ्रू भी लॉगिन कर सकते हैं। आप एक चीज़ ज़रूर याद रखिएगा कि जितने भी Decentralized एक्सचेंजेस होते हैं वो आपकी प्राइवेट कीज़ को स्टोर नहीं करते हैं, बशर्ते वो Decentralized Exchange जेन्युइन होना चाहिए। तो bit, Bitcratic.com आपकी जो प्राइवेट कीज़ है वो कभी भी स्टोर नहीं करता है। तो इस चीज़ को आप अच्छे तरीके से ध्यान रखिएगा कि आपका प्राइवेट की अगर आप यहाँ पर डालते भी हैं इस एक्सचेंज के ऊपर तो एकदम सेफ एंड सिक्योर है, राइट। तो ये चीज़ को आपको अच्छे तरीके से ध्यान में रखना है। अब आपको बताना चाहूँगा, सबसे पहले यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ऊपर यहाँ पर बिटक्रेटिक का लोगो दिया गया है, उसके साथ में यहाँ पे पेयर दिया गया है कि कौन-कौन से पेयर्स आप यहाँ पर ट्रेड कर सकते हैं, राइट। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये कौन जो भी पेयर्स हैं यहाँ पे लिस्टेड है सारे के सारे पेयर्स। काफ़ी ज़्यादा ऑप्शंस, जितने भी काफ़ी अच्छे ऑप्शंस यहाँ पर जो कॉइन्स के हैं वो यहाँ पर ऑलरेडी दिए जा चुके हैं। अभी बाय डिफ़ॉल्ट जैसे ही हम Bitcratic.com पे आते हैं तो यूएसडीटी इथेरियम का पेयर यहाँ पर खुल जाता है और आप अपने यहाँ पर यूएस इथेरियम को यूएसडीटी या फिर यूएसडीटी को इथेरियम में जो है वो कन्वर्ट कर सकते हैं, राइट। अब आपको यहाँ पर देखना ये है कि यहाँ पर जो दूसरा ऑप्शन है ये है या मोड चेंज करने का, आपको नाइट मोड चाहिए या डे मोड चाहिए, राइट। उसी के साथ साथ आप यहाँ पर सारा कुछ जितने भी इन्फॉर्मेशन है वो यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर एक प्री सेल चल रही है BCTR टोकन की, उसके बारे में मैं आपको बताऊंगा। बहुत ही ज़बरदस्त टोकन है होने वाला है ये BCTR token. How to trade के लिए यहाँ पर गाइड भी दे रखी है, उसके बारे में भी आपको बताऊंगा डेफिनेटली। और यहाँ पर सारा का सारा जो ऑप्शन है वहाँ पर दे रखा है। अब आपको यहाँ पर ट्रेड करना कैसे, जैसे ही आप अपने मेटामास्क वॉलेट या फिर इथेरियम वॉलेट को कनेक्ट कर लेंगे उसके बाद आपको यहाँ पर आपका बैलेंस रिफ्लेक्ट करेगा। डिपॉजिट के ऑप्शन पे यहाँ पर जाएंगे तो यहाँ पर आपको यहाँ पर यूएसडीटी, जैसे मेरे अकाउंट के अंदर 502 यूएसडीटी यहाँ पर दिखा रहा है कितने रखे हुए हैं, राइट। और इथेरियम कितने रखे हुए हैं वो भी यहाँ पर मुझे यहाँ पर दिखा रहा है, राइट। तो सिंपली यहाँ पर मेरे को दिखा रहा है। अब मेरे को यहाँ से अपने वॉलेट से यहाँ पर डिपॉजिट कर देना है। अगर मैं चाहूँ तो जितना भी अमाउंट मैं यहाँ पर डिपॉजिट कर सकता हूँ, दस डॉलर, बीस डॉलर, पचास डॉलर, सौ डॉलर, जितना भी मैं चाहूँ यहाँ पर मैं डिपॉजिट कर सकता हूँ। जैसे ही मैं डिपॉजिट करूँगा वैसे ही यहाँ पर मेटामास्क से एक मेरे पास पॉपअप आएगा और वो मेरे से कहेगा कि कंफर्म करने के लिए उस ट्रांजेक्शन को। उसके लिए आपको थोड़ी सी जो है वो गैस फीस भी जो है वो पे करनी पड़ेगी। जो भी गैस फीस इथेरियम के नेटवर्क के ऊपर चल रही होगी उसके हिसाब से आपकी गैस फीस जो है वो वहाँ पर आपको पे करनी होगी। और जैसे ही आप पे कर देंगे गैस फीस को, आपका जो है अमाउंट यहाँ पर डिपॉजिट हो जाएगा। जो भी आप अकाउंट, जो भी आपको कॉइन जो है वो आपको ट्रेड करना है वो यहाँ पर आप डिपॉजिट कर सकते हैं। जैसे ही आप डिपॉजिट कर देंगे, फॉर एग्जांपल अगर मैंने यूएसडीटी अगर मैंने यहाँ पर डिपॉजिट कर दिया, अब मैं चाहता हूँ कि यूएसडीटी इथेरियम जो है मेरे को जो है वो ट्रेड करना है, राइट। अब मेरे को अपने यूएसडीटी को इथेरियम के अंदर जो है वो कन्वर्ट करना है। तो यहाँ पर नीचे आप देख सकते हैं कि बाय ऑर्डर और सेल ऑर्डर का ऑप्शन जो है यहाँ पर दे रखा है। यहाँ पर हम बाय ऑर्डर और सेल ऑर्डर से हम इतना इथेरियम बाय और सेल यहाँ पर हम कर सकते हैं। अगर मेरे को यहाँ पर अगर मैं बात करूं कि यूएसडीटी अगर मेरे को बाय करना है, राइट, तो यहाँ पर मैं लिख दूंगा कितना यूएसडीटी मेरे को बाय करना है, इथेरियम को कन्वर्ट करना है बेसिकली, तो कितना मेरे को इथेरियम का जो है वो कन्वर्ट करना है यूएसडीटी के अंदर। अगर मैं चाहता हूँ कि यहाँ पर मेरे को टेन यूएसडीटी या हंड्रेड यूएसडीटी अगर मेरे को यहाँ पर करना है तो मैं लिखूंगा सिंपली हंड्रेड यूएसडीटी। किस प्राइस के ऊपर कितना मैं इथेरियम का पर यूएसडीटी कितना इथेरियम मैं पे करूं तो मैं यहाँ पर दे सकता हूं। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं कि कुछ जो पिछले जो ट्रेड्स हैं, जो रीसेंट ट्रेड्स हैं वो यहाँ पर देख रख-, दे रखे हैं, तो आप यहाँ से पूरा आइडिया लगा सकते हैं कि क्या इस समय पर इथेरियम का रेट चल रहा है और प्रॉपर अपडेटेड यहाँ पर प्राइस भी चल रहा है कि जो प-, पिछले जो ट्रेड्स हैं, जो रीसेंट ट्रेड्स हैं वो यहाँ पर आप देख सकते हैं। उसके हिसाब से आप अपनी बिड जो है यहाँ पर लगा सकते हैं। अगर मैं चाहूँ तो यहाँ पर zero point zero zero two two six, जो कि अभी आप देख सकते हैं कि यहाँ पर zero point zero zero two two five पे यहाँ पे बिड लगी है, यहाँ पे zero point zero point zero point zero zero two two six का मैं यहाँ पे ऑर्डर लगा सकता हूँ, राइट। मेरे को कितना पूरा इथेरियम देना होगा इसके लिए, ये भी यहाँ पर दिखा रखा है कि यहाँ पर मेरे को जो टोटल 100 यूएसडीटी के लिए इस रेट के हिसाब से जो मेरे को इथेरियम देना होगा वो देना होगा 0.226 का यहाँ पे मेरे को इथेरियम जो वो पे करना होगा। और उसके साथ साथ ये एक्सपायर्स लिखा है, एक्सपायर्स का मतलब है कि यहाँ पर 10,000 बाय डिफॉल्ट लिखा है। 10,000 का मतलब है कि अगले 10,000 ब्लॉक्स तक, जैसे कि आप जानते हैं कि इथेरियम की जो ब्लॉकचेन है वो इस समय पे प्रूफ ऑफ वर्क पे काम कर रही है और माइनिंग होती है इथेरियम की, तो उसी चीज़ के लिए यहाँ पर हम देख सकते हैं कि ये जो इथेरियम की जो माइनिंग हो रही है, जितने भी ब्लॉक्स जो जनरेट होते हैं और ब्लॉक्स जितने भी समय तक वो रहेंगे, मतलब कि 10,000 ब्लॉक्स जो यहाँ पर हैं, 10,000 ब्लॉक्स के लिए वैलिड रहेगा ये ट्रेड अगले 10,000 ब्लॉक्स के लिए, राइट। जैसे ही 10,000 ब्लॉक्स कंप्लीट हो जाएंगे उसके बाद आपका ऑर्डर ऑटोमेटिकली कैंसिल हो जाएगा, राइट। और अगर आप चाहते हैं कि मैनुअली कैंसिल करना ऑर्डर को तो आप मैनुअली भी कैंसिल कर सकते हैं, लेकिन मैनुअली कैंसिल करने के लिए आपको कुछ एडिशनल गैस फीस जो है वो पे करनी होती है। तो आप कोशिश कीजिएगा कि आपको एडिशनल गैस फीस पे, पे जो है वो ना करनी पड़े। तो यहाँ पर अगर आप चाहें तो यहाँ पर ब्लॉक्स जो है वो कम ज़्यादा भी कर चुक कर सकते हैं। मैक्सिमम 10,000 यहाँ पर ब्लॉक्स जो है वो हो सकते हैं, तो 10,000 ब्लॉक्स आप यहाँ पर रखकर यहाँ पर आप कर सकते हैं बेसिकली। तो अगर आप चाहें तो यहाँ पर अगर आपको 100 ब्लॉक्स के लिए अगर आपको वैलिड रखना है ये ट्रेड तो आप 100 यहाँ पर लिख दीजिएगा, राइट। तो इसको जिस तरीके से बाय और सेल ऑर्डर आप यहाँ पर प्लेस कर सकते हैं। अब आपको एक चीज़ बहुत ही अच्छे तरीके से ध्यान में रखनी है, ये जो दो ऑप्शन है बाय और सेल ऑर्डर्स जो यहाँ पर है, ये बेसिकली सिर्फ और सिर्फ ऑर्डर्स प्लेस करने के लिए है, एग्जीक्यूट करने के लिए नहीं, राइट। यहाँ पर जैसे मेकर और टेकर का जो होता है हिसाब, वो उस तरीके से यहाँ पर इन दोनों को यहाँ पर यूज जो किया जा सकता है बाय और सेल, ये सिर्फ और सिर्फ मेकर के लिए ही यूज किया जा सकता है, मतलब कि आप सिर्फ ऑर्डर प्लेस कर सकते हैं। लेकिन अगर आप चाहें कि ऊपर जो ऑर्डर ऑलरेडी लगा हुआ है उसको अगर आपको बाय करना है तो वो यहाँ से आप एग्जीक्यूट नहीं कर पाएंगे। अगर आपको उसको एग्जीक्यूट अगर आपको करना है तो सिंपली आपको क्लिक करना होगा। अगर आप यहाँ पे चाहते हैं कि मेरे को यहाँ पर इसके ऊपर जो ये सेलर है इसको मेरे को यहाँ से बेसिकली बाय करना है इसका यहाँ पर, तो मैं यहाँ पे सिंपली इसके ऊपर क्लिक कर दूंगा। जैसे कि मैंने यहाँ पे क्लिक किया, सिंपल क्लिक करने के बाद मेरे को बताएगा कि कितने यूएसडीटी का मेरे को बाय करना है, मैं वो लिखूंगा, और कितना इथेरियम मेरे को यहाँ पर मिलेगा उस वो मेरे को यहाँ पर दिखाई देगा, और उसमें पीछे जो उसकी जो गैस फीस लगेगी वो कितनी लगेगी वो भी मेरे को सारी की सारी इन्फॉर्मेशन जो है यहाँ पर मिल जाएगी, राइट। तो यहाँ पर यूएसडीटी बाय सेल का जो ऑप्शन है यहाँ पर मेरे को दे रखा है कि मेरे को किस तरीके से यहाँ पर ट्रेड करना है। आपको एक चीज़ बहुत अच्छे से ध्यान में रखनी है, क्योंकि ये एक डिसेंट्रलाइज इथेरियम प्लेटफॉर्म पे चलने वाला एक्सचेंज है, तो यहाँ पर आपको जो भी अभी तक जो कॉइन्स अवेलेबल हैं वो इथेरियम पेयर में लिस्टेड है। आने वाले समय में हो सकता है कि यूएसडीटी पेयर में भी लेकर आएंगे। तो ये चीज़ के लिए अभी फिलहाल के लिए जितने भी कॉइन्स लिस्टेड है वो इथेरियम पेयर में लिस्टेड है, ये आपको बहुत ही अच्छे तरीके से ध्यान में रखना है। अब आप यहाँ पर देख सकते हैं कि आपकी जितने भी ट्रांजैक्शंस होंगी वो यहाँ पर आपको इस एरिया में आपको नजर आएंगी, राइट। और जो रिसेंट जो भी ट्रेड्स होते जा रहे हैं वो आपको इस एरिया में नजर आ रहे हैं ऑफकोर्स, और जो ऑर्डर बुक है वो तो यहाँ पर है ही, राइट। तो कुछ इस तरीके की चीज़ें हैं।
अब आपको लेके चलना चाहूँगा इसकी यूज़र गाइड पे। इन केस अगर आपको कोई भी ऐसी कोई भी समस्या हो जो कि आपको चीज़ें ना समझ में आई हो अभी तक इस एक्सचेंज के बारे में किस तरीके से ट्रेड करना है, तो आप इस यूज़र गाइड को रेफर कर सकते हैं, how to trade on Bitcratic, right. यहाँ पर आपको सारा स्क्रीनशॉट्स के साथ में आपको यहाँ पे समझाया गया है कि किस तरीके से आपको वॉलेट कनेक्ट करना है, किस तरीके से आपको ट्रेड करना है, सारी कुछ इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पर इस तरीके से दी, दी गई है। आप देख सकते हैं मेरी स्क्रीन के ऊपर। इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में जो है वो डेफिनेटली दे दूंगा। अब मैं आपको बताना चाहूँगा कि यहाँ पर इनकी वेबसाइट के ऊपर आप देख सकते हैं कि pre sale BCTR token, BCTR token इनका खुद का एक टोकन है जो कि bitcoin बिट, बिटक्रेटिक यहाँ पर जो है बिटक्रेटिक रेवेन्यू टोकन यहाँ पर आपको ये बता सकता हूँ मैं आपको कि पूरे की पूरी ये जो टोकन्स है ये लिस्ट अभी करने वाले हैं कुछ समय के अंदर। यहाँ पर Bitcratic.com पे भी हो सकता है कि ये बहुत अलग-अलग एक्सचेंजेस पे भी लिस्ट होगा। इसमें सबसे जो खूबसूरत चीज़ है राइट वो है रेवेन्यू शेयरिंग, जिसमें आखिरी में बिटक्रेटिक के बाद जो जो आर लिखा है राइट, BCTR token है, ये जो आर है ये this stand for revenue. Revenue का मतलब क्या है कि जो भी ट्रेडिंग होगी USDT ETH के पेयर के अंदर या फिर BCTR ETH के पेयर के अंदर राइट, वो रेवेन्यू आपके साथ शेयर किया जाएगा राइट। तो यहाँ पर मंथली रेवेन्यू जितना भी होगा वो आपके साथ शेयर किया जाएगा, टोकन होल्डर्स के साथ वो रेवेन्यू शेयर किया जाएगा राइट। ये सबसे ज़्यादा खूबसूरत चीज़ है। उसके साथ साथ आप देख सकते हैं कि जैसे कि मैंने आपको बताया कि इसका नाम जो है टोकन का हुआ बिटक्रेटिक रेवेन्यू, और इसका जो टोकन का जो यहाँ पर जो सिंबल है वो है BCTR। और जो टोकन सप्लाई है वो सिर्फ और सिर्फ अट्ठाईस हज़ार टोकन्स ही हैं, सिर्फ और सिर्फ, इससे ज़्यादा टोकन्स नहीं है। और यहाँ पर कॉन्ट्रैक्ट एड्रेस भी दिया है, अगर आप चाहें तो जाकर चेक कर सकते हैं इथेरियम की ब्लॉकचेन के ऊपर कि इसमें टोटल कितने यहाँ पर टोकन्स हैं। तो टोटल अट्ठाईस हज़ार टोकन्स ही बनाए गए हैं, इससे ज़्यादा टोकन्स नहीं है। और इस समय पर इसकी जो सेल है वो चालू है राइट। इस चीज़ के लिए Crypto Money Mantra के पास ये स्पेशली हमको एक ये प्रोविजन मिला है कि हम इस कॉइन को खरीद सकते हैं अगर आप BCTR tokens के अंदर इंटरेस्टेड हैं, क्योंकि एक ऑलरेडी रनिंग प्लेटफॉर्म है, ऑलरेडी रनिंग यहाँ पर एक्सचेंज है, तो इसकी जो वैल्यू है वो काफ़ी ज़्यादा होनी चाहिए, लेकिन इसकी वैल्यू बहुत कम रखी गई है। यहाँ पर आपको बताना चाहूँगा कि यहाँ पर टोटल पच्चीस हज़ार टोकन ही सेल किए जाएंगे, तीन हज़ार कॉइन्स जो है वो टीम अपने पास रखेगी और पच्चीस हज़ार कॉइन्स जो है वो सेल करेगी। और उसमें आपको टोटली आप यहाँ पर देख सकते हैं कि इनका जो फंड रेस करना है वो करना है हंड्रेड के USDT, मतलब कि सिर्फ और सिर्फ एक लाख यूएस डॉलर्स राइट, वो सिर्फ और सिर्फ ये यहाँ पर जो है वो रेस करना चाहते हैं। यहाँ पर अगर मैं बताऊं तो अगर हंड्रेड के के हिसाब से अगर पच्चीस हज़ार टोकन्स अगर सेल करते हैं तो एक टोकन की वैल्यू बनती है सिर्फ और सिर्फ चार डॉलर की राइट। तो सिर्फ और सिर्फ चार डॉलर एक टोकन का प्राइस, वो भी ऐसा एक्सचेंज का टोकन जो कि ऑलरेडी रनिंग फंक्शनल एक्सचेंज है राइट। तो काफ़ी एक अच्छे रेट पर ये जो टोकन है वो मिलने वाला है हमको। अगर आप लोग इंटरेस्टेड हैं तो डेफिनेटली इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में लिखिएगा कि I am interested in BCTR token.
तो डेफिनेटली आपके इंटरेस्ट के हिसाब से हम देखेंगे कि कितने लोग एक्चुअली में इंटरेस्टेड हैं, तो उसके हिसाब से जो सेल है वो आप सब लोगों को प्रोवाइड की जाएगी, राइट। उस तरीके से प्लान जो है वो एग्जीक्यूट किया जाएगा। इन सब चीज़ों के लिए आप थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। आपको जैसे कि मैंने बताया कि ये रेवेन्यू भी शेयर करेंगे अपने टोकन होल्डर्स के साथ में, तो ये भी एक एडिशनल एडवांटेज जो है वो रहेगा इस एक्सचेंज के टोकन के साथ में, राइट। तो ये सारी चीज़ें हैं। तो अब आप समझ गए होंगे पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट BCTR token का भी और Bitcratic Exchange के बारे में भी कि किस तरीके से ट्रेड करना है, सारी कुछ चीज़ें जो है आप समझ चुके होंगे। तो दोस्तों यही कुछ था इस वीडियो के अंदर। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो काफ़ी पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो एक लाइक का बटन बिल्कुल दबा दीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ में इस वीडियो को, ताकि इस वीडियो पे और ज़्यादा व्यूज़ आ सकें और साथ ही साथ लोगों को पता चल सके कि इंडिया का पहला जो Decentralized Exchange है Bitcratic.com, उस पर किस तरीके से ट्रेड कर सकते हैं आप सब लोग। और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि कैसा लगा आपको आज का वीडियो। तो फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। देखने के लिए आप सब लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।